दोस्तों, दीपक चाहर के बाहर होते ही टीम इंडिया में आया बाएं हाथ का तूफानी ऑलराउंडर। तो क्या है खबर की पूरी जानकारी, दीपक चाहर के बाहर होने के बाद कौन से नए खिलाड़ी की टीम इंडिया में एंट्री हुई है, बताएंगे आज के इस वीडियो में। अगर आप भी हैं भारतीय टीम के फैन तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, भारत इस वक्त दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तीन वनडे मैचों की सीरीज खेल रहा है। इस सीरीज का पहला मुकाबला नौ रनों से भारतीय टीम को हारना पड़ा था। मैच में संजू सैमसन ने अच्छी पारी के बावजूद टीम इंडिया जीत नहीं पाई। पहले की तरह टीम इंडिया की बॉलिंग इस बार भी कमजोर नजर आई। आखिर के ओवर में रन लुटाए गए। टीम ने कहीं ना कहीं दीपक चाहर को मिस किया, लेकिन सबके मन में यह सवाल था कि दीपक चाहर को आखिर प्लेइंग इलेवन में मौका क्यों नहीं दिया गया। लेकिन दोस्तों, दीपक चाहर जो प्लेइंग इलेवन में नजर नहीं आ रहे थे, उनको आखिरकार भारतीय टीम ने जब बाहर किया तो उसके बाद काफी बवाल भी हुआ। लेकिन अंत में दोस्तों दीपक चाहर क्यों बाहर हुए इस पर जवाब दे दिया और बीसीसीआई ने कहा कि यहां पर दीपक चाहर को एंकल यानी कि घुटने में चोट आई थी, जिसकी वजह से वो पूरे के पूरी सीरीज से बाहर हो गए थे। साउथ अफ्रीका के खिलाफ बचे दो वनडे मैचों के लिए अब दीपक चाहर चोटिल की जगह पर उनके लिए एक और नया रिप्लेसमेंट आ गया। दरअसल दोस्तों, दीपक चाहर को रिप्लेस करने वाले खिलाड़ी कोई और नहीं बल्कि Washington Sunder है। Washington Sunder को इस सीरीज में मौका मिला है। सीरीज का दूसरा मैच रविवार को रांची में खेला जाएगा। Washington Sunder बाएं हाथ के स्पिन गेंदबाज हैं जो बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, लेकिन दीपक चाहर के लिए वो लाइक टू लाइक रिप्लेसमेंट नहीं माने जा सकते हैं। सुंदर ने भारत के लिए चार वनडे मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने पांच विकेट हासिल किए हैं और बल्ले से भी सत्तावन रनों का योगदान दिया है। आपको बता दें कि दीपक के पैर की चोट इतनी ज्यादा गंभीर नहीं है, वो T20 World Cup खेलने ऑस्ट्रेलिया जा सकते हैं। फिलहाल दीपक एनसीए में है और वो महीने के मध्य में ऑस्ट्रेलिया के लिए रवाना हो सकते हैं। टीम मैनेजमेंट उनकी फिटनेस मॉनिटर करने में आगे भी फैसला लेने वाली है। यानी कि दोस्तों, दीपक चाहर के फैंस के लिए इतनी बुरी बात नहीं है, हो सकता है दीपक चाहर आने वाले समय में फिट हो जाए। पर दोस्तों, प्रॉब्लम यह है कि अगर दीपक चाहर फिट नहीं हुए तो क्या वर्ल्ड कप तक के लिए हम Washington Sunder के ऊपर रिलाई कर पाएंगे? Washington Sunder एक शानदार ऑलराउंडर हैं, लेकिन टीम इंडिया अगर उनके दम पर खेलेगी तो क्या वो आने वाले वर्ल्ड कप में टीम इंडिया को जीत दिलाएंगे? ये भी एक बड़ा सवाल है। आपके मन में क्या सवाल है comment करके जरूर बताइए, हम सभी सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।